कक्षा 10 विशा हिंदी व्याकरन रिवीजन अर्थात पुन्राविर्थ के क्रम में रचना के अधार पर वाक की भीत कर रिवीजन करवा रहे हैं सब्दों के सार्थक मेल को वाक की कहते हैं सब्दों यानि एक से अधिक सब्द रहेगा सार्थक यानि कोई नो कोई अर्थ रहेगा सार्थक अर्थ रहना चाहिए वाक की विशेष्टाएं किसी भी वाक में निम्लिकित विशेष्टाएं होनी चाहिए पहला वाक में प्रियुक्त हर सब्द का कुछ नो कुछ अर्थ होनी चाहिए वाक में प्रियुक्त हर सब्द की आपस में संगती होनी चाहिए तीसरा वाक में पूर्ण अर्थ अविव्यक्त करने की छमता होनी चाहिए और चोथा वाक में सब्दों का एक निशित क्रम होना चाहिए समनते हां हिंदी में पत क्रम इस प्रकार से रखा जाता है करता पलस करता जोर कर्म, जोर पूरक, जोर क्रिया वाक के दो अंग होते हैं उद्देश और विदेः वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है उसे हम उद्देश कहते हैं वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है उसे हम उद्देश कहते हैं जैसे राम आम खाता है वाक्य में किसके बारे में कहा जा रहा है तो राम के बारे में कहा जा रहा है अता राम उद्देश हो गया प्राची बिध्याले जाती है वाक्य में किसके बारे में कहा जा रहा है तो प्राची के बारे में तो प्राची उद्देश हो गई दूसरा है वाक्य अंग बिध्याले उद्देश के बारे में वाक्य में उद्देश के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे हम विध्य ही कहते हैं जैसे राम आम खाता है मैं राम के बारे में कहा जा रहा है तो राम उद्देश हो गया और आम खाता है वा उद्देश के बारे में कहा जा रहा है तो आम खाता है विधे हो गया प्राची विध्या ले जाती है मैं प्राची उद्येश और विध्या ले जाती है विधे हो गया जहां तक रचना के आधार पर वाक के प्रियो भेद का वर्णन करना है तो रचना के आधार पर वाक के भेद रचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक के होते हैं सरल वाक, संजुक्त वाक और मिस्र वाक सरल वाक, संजुक्त वाक और मिस्र वाक यही तीन वाक के रचना के आधार पर वाक के कक्छा दस के पाठक करम में है इसका लक्षन और उधारन एगली किलास में जब परहाने आएंगे तब संधारेंगे